Hello friends, wish you all a very happy and prosperous new year 2022. दोस्तों, with the beginning of this year we will understand the meaning of BC, AD, CE या फिर BCE। जैसे आप कहते हैं before Christ, AD Anno Domini, CE common era, BC before common era. तो ये सब कहाँ यूज़ किए जाते हैं, क्यों यूज़ किए जाते हैं, और दोस्तों हमें इसमें कोई कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए इसे हम एक बार फिर से समझ लेते हैं। तो दोस्तों AD से शुरू करते हैं। AD को कहा जाता है Anno Domini, जिसका मतलब है year of Lord, means after the birth of Jesus Christ. Lord का यहाँ मतलब है Jesus Christ. Friends, traditionally accepted year of Christ birth is labelled as AD one and the year before, उससे पहले वाला समय जो है वो वन BC से स्टार्ट किया जाता है, ज़ीरो यहाँ यूज़ नहीं होता है। Common Era, क्रिश्चियन एरा कह लीजिए या फिर आप करंट एरा कह लीजिए। दोस्तों जो अभी का समय चल रहा है, अगर हम बात करें 2022 की, तो ये क्या है, this is common era 2022 CE, या तो हम इसे ऐसे लिखेंगे या फिर हम लिखेंगे AD 2022। यहाँ आपने देखा AD को पहले यूज़ किया गया है और CE को बाद में यूज़ किया गया है, दोनों का मतलब एक ही है। But here we have seen that CE का यूज़ न्यूमेरिकल्स के बाद किया गया है और AD का यूज़ न्यूमेरिकल से पहले, मीन्स AD 2022 लिखा है और 2022 CE। तो दोस्तों ये Common Era वाला जो कंसेप्ट है ये क्यों आया? Historians use a nomenclature with less religious meaning, namely CE मतलब Common Era या फिर BCE before Common Era, कोई रिलीजियस बायसनेस ना दिखाई दे इसमें, इसलिए। तो दोस्तों BC का मतलब है before Christ, जैसे कि क्राइस्ट के जन्म से पहले की जो भी डेट है उसे BC में देखा जाता है और वो वन BC से स्टार्ट होती है। जैसे हम मैथमेटिक्स में इंटीजर्स को देखते हैं, ज़ीरो के लेफ्ट में जब हम जाएंगे तो हमें minus one, minus two, minus three मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और अगर हम राइट में जाएंगे ज़ीरो के बाद तो वन, टू, थ्री, फोर, इस तरह से काउंटिंग शुरू होती है। सेम BC और AD के साथ होता है, ज़ीरो नहीं आता बस यहाँ पर। दोस्तों अभी तक हमने समझा AD, AD की फुल फॉर्म क्या है, Anno Domini, आफ्टर डेथ नहीं है। और दूसरा ये समझा कि alternative for AD is CE, common era या फिर क्रिश्चियन एरा या फिर करंट एरा जो अभी चल रहा है, जैसे 2022 अभी जो साल चल रहा है 2022, ये क्या है AD 2022 मतलब Anno Domini 2022, या फिर इसे हम करंट एरा कहेंगे 2022, 2022 CE current era. तो ये हो गया AD के बारे में। BC means before Christ, Christ के जन्म से पहले जो भी साल थे, जैसे वन BC से स्टार्ट किया, one BC, two BC, two hundred BC, fourteen hundred BC, मतलब 1400 साल पहले। और अगर अभी बात करें तो अभी क्या है, उनके बर्थ के 2022 साल बाद की बात की जा रही है। तो दोस्तों यही है बेसिक मीनिंग AD और BC के बीच में। और BC का जो अल्टरनेटिव है वो क्या है? BC का अल्टरनेटिव है Before Common Era BCE। दोनों का एक ही मतलब है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ में आ गया है। और एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, 2022 ये क्या है दोस्तों? This is Common Era, जो करंट ईयर चल रहा है, एंड आप इसे Anno Domini 2022 भी कह सकते हैं। तो दोस्तों once again wish you all a very very happy new year, all the best.